मेष राशि में। मेष राशि को स्थान दिया गया है सबसे पहले अंगूठे के प्रथम पर्व में ये वाला पोर्शन, यहाँ से मेष राशि की शुरुआत होती है। यानी कि जैसा कि हम कुंडली में देखते हैं, कुंडली का मैं ये निकाल लेता हूँ, वन टू थ्री फोर लिखा हुआ है ये कुंडली। तो मेष राशि एक नंबर जो है यहाँ पर, ये हाथ में आएगा ये वाला पोर्शन, अंगूठे का ऊपर वाला हिस्सा सबसे ऊपर, ठीक है। उसी तरह इसके अंदर जो है जैसा भी चिन्ह बनता है या पैटर्न बनता है उसके ऊपर से फिर उसका आगे का वो देखेंगे कि उस उस राशि के ऊपर कौन सा ग्रह कैसे क्या इफेक्ट डाल रहा है, कौन से ग्रह की क्या दृष्टि बन रही है, उसको देखेंगे। इसके बाद आता है शुक्र का क्षेत्र यानी वृषभ राशि। वृषभ राशि का जो स्थान है वो अंगूठे में, अंगूठे के नीचे ये वाला पोर्शन जो है, जो शुक्र का एरिया है, इसको लेते हैं वृषभ राशि में, क्योंकि सेकंड हाउस जो होता है वो शुक्र का होता है। तीसरा आता है मिथुन राशि। मिथुन क्या होता है? मिथुन राशि के अधिपति कौन होते हैं? बुध। तो निचला वाला हिस्सा, ये वाला एरिया, ये मिथुन राशि के अंडर में हो जाता है, ये वाला पोर्शन। इसके बाद जाते हैं चंद्रमा, कर्क राशि। तो कर्क राशि चंद्रमा का स्थान ये है, पूरा चंद्रमा का एरिया, तो ये कर्क राशि में आ जाता है। इसके बाद आते हैं सिंह राशि। सिंह राशि में दो जगह, मतलब मेनली तो हम सूर्य को ही लेंगे, सूर्य का पर्वत, लेकिन उसके ऊपर वाला ये वाला हिस्सा भी लेते हैं, ये आता है सिंह राशि में। सिंह के बाद आते हैं कन्या। कन्या आएगा, कन्या का अधिपति कौन है? बुध। तो कन्या के सबसे ऊपर वाला पोर्शन ये वाला जो है, ऊपर वाला पोर जो है उंगली का, वो कन्या राशि के अंडर में आता है। इसके बाद आते हैं तुला राशि। देखिए तुला राशि थोड़ा सा मैजिकल है। इसको स्थान कहाँ पे मिला हुआ है? उसको स्थान मिला हुआ है सूर्य पर्वत और शनि पर्वत के बीच वाला हिस्सा, यहाँ वाला। आप बेसिक कोर्स में पढ़ेंगे, वहां पर रहेगा शुक्र का वलय। तो तुला राशि का स्थान जो है इस जगह पे दिया गया है, सूर्य और शनि पर्वत के बीचों बीच।
ठीक है, तुला के बाद बाद आते हैं वृश्चिक। वृश्चिक राशि का थोड़ा सा ऑड पोजीशन है क्योंकि वृश्चिक राशि का मंगल वाले स्थान से कहीं भी कनेक्शन नहीं बैठ रहा है। मंगल वालों, मंगल वाला जो है, ये जो एरिया है इसको पूरी तरह से हम बेस के हिसाब से पकड़ रहे हैं और इसके मंगल के बलाबल को पकड़ेंगे। लेकिन जो राशि है, वृश्चिक वाली राशि का जो स्थान दिया गया है वो है अनामिका उंगली के सबसे ऊपर वाले पोर पे। इसके बाद क्या आता है, धनु राशि। धनु राशि को जगह दी गई है गुरु उंगली के निचले वाले पोर में, यहां पर। धनु के बाद आते हैं मकर। मकर राशि को दिया गया है इस वाले उंगली के ऊपर वाले पोर को, सबसे ऊपर, मिडिल फिंगर के सबसे ऊपर को कहते हैं मकर राशि। और कुंभ राशि जो दिया गया है वो पड़ रहा है यहाँ पर।
सर इसको वन टू थ्री फोर करके ट्वेल्व तक राइट कर लेंगे तो वन टू थ्री फोर से वो राशि पकड़ में आ जाएगी।
हाँ बिल्कुल, यहाँ है वन, ये आ गया टू, ये आ गया थ्री, ये आ गया four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven and twelve. ये है राशियों का स्थान। ठीक है, तो जब भी इसमें राशियों के हिसाब से जैसे कनेक्शन बनेगा वो हम धीरे धीरे एक एक करके आगे की ओर पढ़ते चले जाएंगे। इंपॉर्टेंट ये है कि हम कैसे इन सब भावों को रेखाओं के साथ कनेक्ट कर पाएंगे।